नमस्कार जी, मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ, जैसा कि सब को पता है, कि आमादिय पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है, आमादिय पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है, और आमादिय पार्टी की दिली और पंजाब की सरकार हैं तह दिल से इमानदार सरकार हैं हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाओं गाओं जाता था कस्मों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया तब भी मुझे अरविंद केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाए हमने ब्रिष्टाचार बरदाश्ट नहीं करना मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे चाहे वो अपने हो हेरा फेरी करने वाले चाहे बेगाने हो इसी सिल्सले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबिनेट मंत्री अपने डिपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फ्रोक्त में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था तो मैंने उसको गमीर्टा से लिया यह मामला सिर्फ मेरे पास यह मीडिया के पास इसकी कोई जान करें नहीं विरोधियों के पास इसकी कोई जान करें नहीं है मैं चाहता तो इसको दबा सकता था अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोडों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझे पर यकीन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूँ उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जोके सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हों चाहे बेगाने हों जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सब को कहना चाहता हूँ कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाब में किसी राजनीतिक पद पर हो चाहे बिपक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बदल गया है अब एक रपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और ये इतिहास में दूसरी ब़ार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 75 साल हो गया ये दूसरी ब़ार हो रहा है इतिहास में पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूट स्पलाई मिनिस्टर को 5-6 लाकर पैया आडियो पर मागते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंडल से ब्रखास्त किया और केस CBI को दिया और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रही है कुछ पिपक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि देखो दो महिने में भगवांतमान की सरकार में मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि उस पर एक्षन भी महीं ले रहा हूं इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कभूल किया था कि मेरे मंत्री मंडल में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े हुए हैं और करॉप्षन करते हैं लेकिन उन्होंने कोई एक्षन लेकिन आमाद्मी पार्टी कट्ड़ इमानदर पार्टी है हम अपने मंत्री पर सक्ट एक्षन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में ये धार है अगर निय सच्ची हो सब कुछ हो सकता है अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हो जुन्हों ने पार्टी ही एंटी क्रॉप्शन मूवमेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हो तो ये देश बदल सकता है भगत सिंग जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी अजादी कैसे आएगी उनको चिंता ये थी कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा कहीं फिर मैं फिर दुबारा कहना चाहता हूँ ब्रिष्टाचारियों को जो देश को लूट रहे हैं जो गरीबों का हक मार रहे हैं कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे हीरे मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती सब कुछ यहीं रह जाएगा